Hello and welcome to the IAS Academia. आज है तारीख 24 जनवरी और शुरू करते हैं prelims स्पेसिफिक CURRENT AFFAIRS का न्यूज डिस्कशन। हमारी पहली न्यूज वेल्थ टैक्स को लेकर है। अब वेल्थ टैक्स न्यूज में क्यों है? दरअसल आपको पता है कि ऑक्सफैम ने एक रिपोर्ट रिलीज करी है जिसका नाम है सर्वाइवल ऑफ द रिचेस्ट। ये जो रिपोर्ट है वो इंडिया की इनइक्वलिटी को दर्शाता है। कैसे? इस रिपोर्ट का ऐसा मानना है कि जो 2021 में जो वेल्थ जनरेट हुई थी इंडियन economy में, जिसका 40%, 40.5% जो वेल्थ है, जो शेयर है वेल्थ का, वो टॉप 1% ने ले लिया। और 2022 में हमारे देश में टोटल बिलियनियर्स की संख्या कितनी हो गई? एक सौ छाछठ, जबकि 2020 में ये संख्या थी 102। तो ये जो दो साल थे वो कोविड पेंडेमिक के थे, मतलब जब लॉकडाउन लगा था तब जो लोअर क्लास के जो पीपल थे उनका इकोनॉमिक जो इनकम थी वो पूरी तरीके से बंद थी, ठीक है ना। तो क्या हुआ कि जो अमीर और गरीब के बीच में जो खाई है वो और ज्यादा बढ़ती गई, क्योंकि अमीर व्यक्ति क्या कर रहा था, डिजिटल economy में पार्टिसिपेट कर रहा था तो उनकी वेल्थ बढ़ती जा रही थी। वहीं गरीब आदमी के पास में economy का कोई सोर्स नहीं था तो उसकी इनकम घटती जा रही थी। इस वजह से आप देखेंगे कि जो नंबर बिलियनियर्स की संख्या है वो कोविड पेंडेमिक के दौर में भी बढ़ गई। इसके अलावा अगर हम वेल्थ डिस्ट्रीब्यूशन को देखें तो टॉप 1% के पास में 42.5% की वेल्थ आई और टॉप 10 के पास में 74.3% जो इंडिया की वेल्थ जनरेट हुई 2021 में वो चली गई। और जो बॉटम हाफ है उनके पास में सिर्फ मात्र 2.8% की वेल्थ उनके हाथ में आई। और हम अगर 90% पॉपुलेशन देखें पूरे तो उनके पास में सिर्फ 25% वेल्थ आई। तो ये दिखाता है कि इंडिया में इनइक्वलिटी कितनी ज्यादा गहराती जा रही है। हालाँकि सरकार ने इस रिपोर्ट को खारिज कर दिया है, उनका ऐसा मानना है कि इससे जनरलाइज किया गया है और जो सैंपल लिए गए हैं, जो रैंडम सैंपल लिए गए वो बहुत छोटा सैंपल साइज है इनका। और गवर्नमेंट ने ये भी क्लैरिफिकेशन दिया कि अगर आप अगर आप ये जो सेम इनइक्वलिटीज देखोगे तो आपको ये वेस्टर्न सोसाइटी में भी नजर आएगा कि जहाँ के टॉप 1% ने लगभग 40 टू 50% का जो वेल्थ है वो कॉर्नर किया है। इसके अलावा जेंडर और सोशल इनइक्वलिटीज भी बताई गई, जैसे कि फीमेल वर्कर्स को अपने काम के लिए मात्र 63 पैसे मिलते हैं, वहीं उसी सेम काम के लिए जो मेल में वर्कर होते हैं उससे 1 रुपए मिलते हैं। तो ये जेंडर इनइक्वलिटी शो करता है। अब सोशल इनइक्वलिटी कैसे हुई? जैसे कि शेड्यूल कास्ट और रूरल वर्कर्स कोई काम करते हैं तो वो 55% अर्न करते हैं, मतलब जितना जो अपर कास्ट के लोग होते हैं जितना उनको मिलता है उसका मात्र 55% उनको सेम काम के लिए शेड्यूल कास्ट के वर्कर्स और रूरल वर्कर्स को वो पैसा मिलता है उतना। अब यहाँ पे जीएसटी के बारे में भी इंटरेस्टिंग डाटा दिया गया है। इसमें यह बोला गया कि जो गुड्स एंड सर्विस टैक्स है तो जो बॉटम 50% होते हैं उनका शेयर होता है 64% का, और जो टॉप के 10% होते हैं उनका जीएसटी में शेयर होता है मात्र 3% का। तो ये बताता है कि इनडायरेक्ट टैक्स जो है वो रिग्रेटिव, रिग्रेसिव टैक्स है, क्योंकि वो सब पे एप्लीकेबल होता है। तो जो बड़े लोग होते हैं वो तो इसको कहीं ना कहीं टैक्स सिस्टम का लूप होल्स का यूज करके वो बच जाते हैं या फिर कैसे भी करके वो टैक्स अपना कम कर लेते हैं, बट जो गरीब लोग होते हैं वो पूरा अपना उनको इनडायरेक्ट टैक्स भरना ही पड़ता है। तो यहीं से डिमांड हुई कि अगर हमें इस इनइक्वलिटी को कम करना होगा तो हमें वेल्थ टैक्स लगाना होगा।
अब वेल्थ टैक्स होता क्या है? तो वेल्थ टैक्स एक टाइप का डायरेक्ट टैक्स होता है जो कि किसी इंडिविजुअल के एसेट पे लगता है, जैसे cash, bank deposit, share, fixed asset, personal car, real property, ठीक है। तो ये उसके वेल्थ पे लगता है और ये डायरेक्ट टैक्स होता है। अब इसकी जरूरत क्यों पड़ती है? क्योंकि जो अमीर लोग होते हैं उनका क्या होता है ना कि आप जब टैक्स लगाते हो उन पे, उनकी इनकम पे, तो चूँकि उनका मोस्टली जो इनकम होती है वो शेयर के फॉर्म में होती है, तो जब वो शेयर को इनकैश नहीं करते हैं तब तक वो उनकी इनकम में जनरेट नहीं होता है, तब तक उनकी इनकम में शो नहीं होता है, तो उनकी इनकम उस तरीके से प्रॉपरली रिफ्लेक्ट नहीं करती है उनके इनकम में, इनकम टैक्स में। तो इस वजह से उनका इनकम टैक्स काफी हद तक कम हो जाता है। हालाँकि जो वेल्थ टैक्स का जो कॉन्सेप्ट है ये नया कॉन्सेप्ट नहीं है। वेल्थ टैक्स दरअसल इंडिया में 1957 से लगाया गया था और 2015 में हटा दिया गया था, क्योंकि इसके कुछ अपने ड्रॉबैक्स हैं। अब क्यों हटा गया था 2015 में? दरअसल क्या हो रहा था कि बहुत ज्यादा लिटिगेशन हो रहे थे, क्योंकि आप वेल्थ टैक्स को एग्जैक्टली कैसे मेजर करोगे, मतलब उसके वेल्थ को मेजर करना आसान नहीं होता कि सामने वाले के पास कितनी वेल्थ है उसके पास में, ठीक है। कई जगह प्रॉपर्टी डिस्प्यूट होता है और इसके जो कंप्लायंस में जो बर्डन लगता है वो अपने आप में काफी कॉस्टली होता है। तो जितना सब इंडियन एक परसेंट जो वेल्थ टैक्स लगाया था उसको रिकवर करने के लिए इंडिया को अपनी तरफ से एक्सपेंडिचर करना पड़ रहा था, तो एडमिनिस्ट्रेशन कॉस्ट भी बढ़ रहा था। तो इसीलिए ये एडवाइस किया गया था कि वेल्थ टैक्स को हटा दिया जाए, इसीलिए 2015 में इस वेल्थ टैक्स को अबोलिश कर दिया गया था और इसकी जगह सरचार्ज लगाया गया था अमीरों के इनकम पर। क्योंकि ऑक्सफैम की रिपोर्ट के बाद में लगातार वेल्थ टैक्स पे लगातार डिबेट हो रही है, क्या हमें वेल्थ टैक्स की ओर वापस जाना चाहिए, क्या हमें एक वेल्थ टैक्स को फिर से इम्पोज करना चाहिए अमीरों के इनकम पर, क्योंकि जो इनइक्वलिटीज है वो बढ़ती जा रही है। तो UPSC डेफिनेटली वेल्थ टैक्स पर क्वेश्चन पूछ सकती है, तो हमें पता होना चाहिए। अब चलते हैं आगे। हमारी अगली न्यूज आयुष्मान भारत योजना को लेकर है। अभी न्यूज में क्यों है? दरअसल आयुष्मान भारत को कौन सी बॉडी इंप्लीमेंट करती है? नेशनल हेल्थ अथॉरिटी इंप्लीमेंट करती है आयुष्मान भारत को। तो ये जो नेशनल हेल्थ अथॉरिटी है ये क्या कर रही है? सेंट्रल गवर्नमेंट हेल्थ स्कीम है सीजीएचएस, उसके जो बेनिफिशियरीज हैं उनको अब आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन के साथ में लिंक कर रही है। अब ये सेंट्रल गवर्नमेंट हेल्थ स्कीम क्या है? दरअसल ये उन्नीस सौ चौवन की स्कीम है जिसके तहत जो सेंट्रल गवर्नमेंट के जो कर्मचारी होते हैं और उनके जो फैमिली मेंबर्स होते हैं उनको ये हेल्थ केयर प्रोवाइड करती है। और अभी फिलहाल फोर मिलियन बेनिफिशरीज हैं 75 सिटीज में। तो इन लोगों को अब आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन के साथ में लिंक कर दिया जाएगा। इससे होगा क्या कि एक तो इनका जो डिजिटल हेल्थ आइडेंटिफिकेशन क्रिएट हो जाएगा ताकि इनको क्विक ट्रीटमेंट इनका इंश्योर किया जा सके। अब चूँकि ये स्कीम न्यूज में है तो हमें इस स्कीम के बारे में पता होना चाहिए, जैसे कि आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना स्कीम क्या है। ये वर्ल्ड की लार्जेस्ट हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम है जो कि ministry of health and family affairs द्वारा लॉन्च किया गया है 2018 में। ये क्या करती है? ये मेडिकल इंश्योरेंस प्रोवाइड करती है, कितना? पांच लाख तक का। किसको? दस करोड़ मार्जिनलाइज लोगों को। और ये दस करोड़ लोग कैसे चुने जाते हैं? एसीसी के डाटा के आधार पर, सोशल इकोनॉमिक कास्ट सेंसस के 2011 के डाटा के अनुसार ये 10 करोड़ लोगों को बेनिफिशियरी बनाया गया है। ये सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, मतलब जो राज्य सरकार होगी वो भी कंट्रीब्यूट करेगी, जो रेगुलर स्टेट है वो सिक्सटी फोर्टी के रेशियो में कंट्रीब्यूट करेंगे, मतलब जो केंद्र सरकार है वो सिक्सटी परसेंट देगी और जो राज्य सरकार होगी वो फोर्टी परसेंट देगी। पर नॉर्थ ईस्ट स्टेट और जो थ्री हिमालयन स्टेट है जैसे जम्मू कश्मीर, हिमालय, उत्तराखंड, उनको सिर्फ मात्र टेन परसेंट योगदान देना है, नाइन्टी परसेंट केंद्र सरकार देगी।
इसमें किसी प्रकार की लिमिट नहीं है फैमिली साइज पर, एज ऑफ मेंबर्स पर। ये प्री एग्जिस्टिंग डिजीज भी कवर करता है और उसको इंप्लीमेंट करती है नेशनल हेल्थ अथॉरिटी, जो कि सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट के तहत बनाई गई एक ऑटोनोमस एंटिटी है। फिर 2021 में गवर्नमेंट क्या लेके आई? आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन। इसका मकसद क्या था कि हमारे देश में डिजिटल हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करना, क्योंकि अगर हमारे पेशेंट का डिजिटल रिकॉर्ड होगा तो उनको उनकी ट्रीटमेंट का हम पता कर सकते हैं, उनके जो मेडिकल इश्यूज हैं वो हमें जल्दी ट्रेस कर सकते हैं, ठीक है। आपको बार-बार टेस्ट कराने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इस स्कीम को भी national health authority ministry of health and family affairs के अंदर इंप्लीमेंट कर रही है। अब चूंकि स्कीम न्यूज में है तो UPSC पूछ सकती है, तो हमें पता होना चाहिए। अब चलते हैं आगे। हमारी अगली न्यूज चराईदेव मैदान को लेकर है। दरअसल ये न्यूज में इसलिए है क्योंकि आसाम के सीएम ने ये बताया है कि जो चराईदेव मैदान है, मतलब पिरामिड्स, उसे इंडिया की तरफ से officially UNESCO world heritage site के लिए नॉमिनेशन के लिए भेजा जा रहा है। और ये इसलिए भी खास है क्योंकि अभी तक नॉर्थ ईस्ट में अगर आप देखोगे तो वर्ल्ड हेरिटेज साइट नहीं है कल्चरल कैटेगरी में। आपको पता है कि कल्चरल साइट होती है, एक नेचुरल साइट होती है वर्ल्ड हेरिटेज साइट की, ठीक है। तो उसमें कोई भी कल्चरल साइट अभी तक नॉर्थ ईस्ट की वर्ल्ड हेरिटेज साइट के लिए नॉमिनेट नहीं हुई है या अभी तक डिक्लेयर नहीं की गई है। तो इसी को ध्यान में रखते हुए प्रधानमंत्री मोदी जी ने यह डिसाइड किया है कि यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट के लिए इस साल सिर्फ और सिर्फ एक ही नाम दिया जाएगा, वो है चराईदेव मैदान को लेकर। तो चराईदेव मैदान क्या है ये? ये इसे पिरामिड ऑफ आसाम भी बोला जाता है। ये आप देख पा रहे हो इमेज पे, ये पिरामिड ऑफ आसाम भी बोला जाता है। ये दरअसल क्या एक बरियल ग्राउंड है ये आसाम के अहोम किंगडम का। आसाम का नाम आसाम कैसे पड़ा? क्योंकि आसाम को कौन रूल करता था? अहोम किंग्स रूल करते थे। तो इन्हीं अहोम किंग्स के नाम पर आसाम का जो नाम है आसाम पड़ा। और ये जो चराईदेव है ये बेसिकली सिंबल सेंटर था अहोम किंगडम के लिए। क्यों? क्योंकि चराईदेव है वो अहोम किंगडम की पहली राजधानी थी। अब इसे बनाया किसने था? इसे चोलांग सुखापा, ये फाउंडर थे डायनेस्टी के, जिन्होंने बारह सौ उनतीस सी में ये अहोम किंगडम की स्थापना की थी। उसके बाद लेटर ऑन एटीन सेंचुरी के आते आते ब्रिटिशर्स थे, उन्होंने असम पर कैप्चर कर लिया था। अभी चराईदेव मैदान है कहाँ पर? ये ये आसाम के शिवसागर टाउन के तीस किलोमीटर दूर पे ये चराईदेव मैदान सिचुएटेड है। अब इसके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है? दरअसल ये सेक्रेड बरियल ग्राउंड से अहोम किंग्स के और क्वींस के। टोटल यहाँ पर अभी बयालीस टॉम से जिन्हें मैदान बोला जाता है, जो कि अहोम किंग और क्वींस के ये बरियल ग्राउंड है, जो कि चराईदेव हिलॉक्स पर ये सिचुएटेड है। अब आर्किटेक्चरल पर्सपेक्टिव से क्या खास चीज है इसमें, क्या अगर आप इसको देखोगे ठीक से तो यहाँ पर आपको मैसिव अंडरग्राउंड वॉल्ट दिखाई देगा, जिसमें एक या दो चैम्बर्स होते हैं और डोमिकल स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रहा होगा, डोमिकल स्ट्रक्चर, और दूर से ये पूरा का पूरा हेमिस्फेरिकल माउंट की तरह दिखाई देता है। तो ये इसकी खास कैरेक्टरिस्टिक्स हो गई आर्किटेक्चर के पर्सपेक्टिव से। तो ये हमारे UPSC के PRELIMS के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस साल वर्ल्ड हेरिटेज साइट के लिए सिर्फ और सिर्फ चराईदेव मैदान का नाम ऑफिशियली इंडिया की तरफ से भेजा जा रहा है दो हजार तेईस चौबीस के लिए। तो हो सकता है UPSC PRELIMS में इस पर क्वेश्चन पूछ ले। अब चलते हैं आगे। हमारी अगली न्यूज लियोपार्ड टैंक को लेकर है। ये जो आप टैंक देख पा रहे हो, इसी पर ये न्यूज बनी है कि क्या जर्मनी को ये जो लियोपार्ड टैंक है ये यूक्रेन को प्रोवाइड करना है या नहीं करना है, क्योंकि अभी आपको पता है कि यूक्रेन रशिया के बीच में वॉर चल रहा है और यूक्रेन डेस्परेटली और ज्यादा आर्म्स एंड एम्यूनेशन चाहता है।
तो हम लियोपार्ड टू टैंक के बारे में जान लेते हैं। तो ये जो टैंक है, ये किसने बनाया है? ये जर्मन मेड टैंक है। इसे जर्मन मैन्युफैक्चर क्रॉस मफाई वेगमैन ने बनाया है, केएमडब्ल्यू ने बनाया है इसे। लियोपार्ड फर्स्ट टाइम लेट नाइनटीज में ये इंट्रोड्यूस हुआ था, जब वेस्ट जर्मनी और सोवियत के दौरान काफी टेंशन चल रही थी। लियोपार्ड टू का यूरोप में एक्सटेंसिवली यूज होता है। यूरोपियन कंट्रीज की जो आर्मीज हैं वो सब लियोपार्ड टैंक को बहुत एक्सटेंसिवली यूज कर रही हैं। इसके अलावा कनाडा और इंडोनेशिया भी ये टैंक यूज करते हैं। इस टैंक का यूज अफगानिस्तान वॉर में हुआ है, कोसोवो में हुआ, सीरिया में हुआ है। अगर हम इसके फीचर्स को देखें तो इसमें वन ट्वेंटी एम एम की स्मूथ बोर कैनन की गन लगी हुई है, लाइट मशीन गन्स इसमें है। इसमें काफी अच्छे प्रोटेक्शन है, जैसे कि माइन से ये प्रोटेक्ट कर सकते हैं, ये एंटी टैंक फायर से प्रोटेक्ट कर सकता है। अब अब ये सवाल ये उठता है कि लियोपार्ड टू टैंक को यूक्रेन भेजने का फायदा क्या है। देखिए, एक तो जो लियोपार्ड टू टैंक है ये इजीली अवेलेबल है यूरोप में, तो यूक्रेन को अगर रेडीली अवेलेबल कोई टैंक मिल सकते हैं तो वो लियोपार्ड टैंक ही मिल सकते हैं। इसके बाद में इसका नाइट विजन काफी अच्छा है, मतलब नाइट में आप इस टैंक का यूज कर सकते हो। इसके साथ ही साथ इसमें लेजर टेक्नोलॉजी का भी यूज होता है। इसका मतलब कोई मूविंग टारगेट है, अगर टैंक से उसको टारगेट करना है तो लेजर टेक्नोलॉजी के थ्रू ये उसको भी टारगेट कर सकता है। अगर इसके रेंज की बात करें तो 500 किलोमीटर की रेंज है इसकी, मैक्सिमम किलोमीटर है 72 किलोमीटर पर आवर। इसीलिए इस टैंक को बहुत ज्यादा सोफिस्टिकेटेड माना जाता है। और अब दिक्कत ये आ रही है कि रशिया जो है बार बार ये बोल रहा है कि अगर आपने इस टाइप से टैंक यूक्रेन को प्रोवाइड किए तो नाटो और रशिया जो है सीधे सीधे वन ऑन वन आमने सामने आ जाएंगे, तो इससे जो वॉर है थोड़ा और बढ़ सकता है, तो और ज्यादा नुकसान हो सकता है। तो ये पूरा आर्गुमेंट हो गया लियोपार्ड टू टैंक को लेकर। अब चलते हैं आगे। अब एक प्रीवियस क्वेश्चन देख लेते हैं जो UPSC ने 2020 में पूछा था अपने PRELIMS में। With reference to the history of India, Ulgulan और great tumult is the description of which of the following event. तो हमें यहाँ पे ये बताना है कि जो उलगुलान है या फिर ग्रेट टुमल्ट है ये किस इवेंट से एसोसिएटेड है। पहला है the revolt of 1857, second the Mappila rebellion of 1921, third है द इंडिगो रिवोल्ट ऑफ 1859-60 और लास्ट है बिरसा मुंडा रिवोल्ट ऑफ 1899 एंड 1900। तो जो उलगुलान है आपको पता है कि ये बिरसा मुंडा विद्रोह से रिलेटेड है। तो उलगुलान ग्रेट टुमल्ट का मतलब क्या था कि हमें एक, एक मुंडा राज स्थापित करना था। क्यों? क्योंकि क्या हो रहा था कि जो ट्राइबल्स लैंड होते हैं तो उनको कुछ मनी लेंडर्स या फिर जो बाहर के लोग आते हैं आउटसाइडर, वो ट्राइबल लैंड को कहीं ना कहीं स्नैच कर रहे थे, तो उनकी जमीन पे वो अपना अधिकार जमा रहे थे। तो, तो जो ब्रिटिश की लैंड पॉलिसी थी वो ट्राइबल्स के लैंड को लगातार उनसे छीन रही थी। तो वो अपने हक के लिए, अपने जल जंगल जमीन के लिए इस पूरे आंदोलन को उन्होंने खड़ा किया था। इसका, इसको लीड कौन कर रहे थे? बिरसा मुंडा इसको लीड कर रहे थे, जिन्हें जो मुंडा कम्युनिटी है वो अपना एक भगवान की तरह देखती थी। तो इसीलिए जो उलगुलान द ग्रेट टुमल्ट है ये बिरसा मुंडा के रिवोल्ट को, रिवोल्ट से एसोसिएटेड है। इस वीडियो के पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए आप हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हैं। ऐसे ही और CURRENT AFFAIRS के वीडियोस के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। Thank you, thank you very much.